Namaskar doston, मेरे चैनल vaidh king में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से नाभि पर ही वीडियो बना रहा हूं और आप इस वीडियो की मदद से आप स्वयं अपने घर पर ही नाभि को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों करना क्या है वो मैं आपको साथ साथ वीडियो में इमेज लगाकर, फ़ोटो लगाकर भी बता दूंगा और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि आपकी नाभि बार बार खिसकती रहती है तो उसको अपनी जगह पर कैसे रोका जाए। दोस्तों इस रोग में होता क्या है कि यदि आपकी नाभि जो है ऊपर की साइड, यानी कि ये सेंटर पॉइंट है और यहाँ से यहाँ पर नाभि आपकी अगर आ जाती है तो आपको लेटरिन में खुश्की होगी, यानी कि आपका मल जो है एकदम टाइट हो जाएगा और आपको बुरी बदबू वाली गैस पास होगी। और दोस्तों इसमें क्या होता है कि यदि नाभि की प्रॉब्लम ज़्यादा समय तक बनी रहे तो आपको बवासीर की भी समस्या हो सकती है, क्योंकि जितनी ही खुश्की बढ़ेगी, जितना मल टाइट होगा तो आपको बवासीर रोग की संभावना भी उतने ही चांस रहते हैं। तो दोस्तों इस रोग से बचने के लिए आपको एक तो मैं बहुत ही अच्छा नुस्खा भी बताऊंगा और साथ ही साथ आपको एक उपाय और एक व्यायाम भी बताऊंगा जिसके माध्यम से आप जो है अपने घर पर ही स्वयं अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है कि सुबह जगते ही आपको एक गिलास गर्म पानी आराम आराम से पीना है, फ्रेश होने से पहले। फ्रेश होने के बाद दोस्तों आपको फिर से एक गिलास पानी पीना है, उसमें थोड़ा सा जीरा डाल के और काला नमक डाल के। और दोस्तों इसको एकदम जलजीरे के तौर पर ये आपका बन जाएगा और आपको ये धीरे धीरे पीना है। इससे क्या होगा, यदि आपका मल टाइट रहता है और बदबू यदि आती है तो इससे क्या होगा कि आपके गैस बनती है, अफरासा बना रहता है। तो ये जो है काला नमक और जो जीरा है, भुना हुआ जीरा, आपके पाचन तंत्र को एकदम मजबूत करेगा और जो आपकी गैस अपच बनती है उसमें भी यह ठीक करने में मदद करेगा और आंतों को एकदम मजबूत भी करेगा और आपकी पाचन क्रिया सूजन को भी दूर करेगा। यदि आपको दोस्तों लंबे समय से यदि ऐसी समस्या रहती है, लंबे समय से आपके साथ यह अजवाइन, आप जो है अजवाइन, जीरा और धनिया और दोस्तों इसमें बराबर की मात्रा, यानी कि आपने दस दस ग्राम ये तीनों चीज़ें ली हैं और उसमें एक चुटकी हींग डाल दीजिए। स्वाद के अनुसार, स्वाद अनुसार आप काला नमक डाल दीजिए। फिर आप इसको पीस करके हल्का सा गर्म करना है, भूनना नहीं है, हल्का सा गर्म करके आप एक चीनी मिट्टी के जार में और उसमें भर के रख दें। और जितनी मात्रा आपने ये ली है, दस दस ग्राम सारी चीज़ें आपने ली हैं, यानी कि दस ग्राम दस ग्राम आपने लिया अजवाइन, दस ग्राम जीरा और दस ग्राम ही आपने धनिया लिया है।
तीस ग्राम हो गया। तीस ग्राम ही आपको लेना है जी बालम खीरा। आपको मार्केट से आप जंगलों में देखोगे काफ़ी लंबे लंबे बड़े बड़े लगे लगे रहते हैं। मेरी वीडियो भी काफ़ी बालम खीरे के ऊपर पड़ी हुई हैं। तो आपको तीस ग्राम बालम खीरा सूखा हुआ उसका पाउडर उसमें मिक्स कर दें और स्वाद अनुसार नमक नमक और हींग अच्छे से पीस के किसी चीनी मिट्टी के जार या फिर आप किसी बोतल में कांच की शीशी होती है उसमें भर के रख सकते हैं। एक चम्मच खाना खाने के बाद सुबह और एक चम्मच शाम को खाना खाने के बाद गर्म जल से आपको लेना है, यानी गर्म पानी से आपको लेना है। पंद्रह से बीस दिन में आप देखोगे कि आपका पेट एकदम मुलायम रहेगा। और इससे साथ ही साथ यदि आपके किसी प्रकार की स्टोन भी होती है, किडनी स्टोन हो या आपकी पेशाब की थैली स्टोन को भी बाहर निकाल देगा, पेशाब की थैली में भी है तो उसको भी बाहर निकाल देगा। लेकिन इसको थोड़ा दो से तीन महीने आपको लगातार लेना होगा, जिससे कि आपकी आंतें किसी भी प्रकार का जख्म है या फिर उनमें सूजन है तो वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी दोस्तों। और साथ ही साथ यदि नाभि ऊपर को फंसी हुई है तो दोस्तों मेरी कई सारी वीडियो नाभि पर पड़ी हुई हैं, उनको देखें कि किस जगह से नाभि अपने सेंटर पर लेके आनी है। और दोस्तों अपने और दोस्तों अपने शरीर से छेड़खान न करें, क्योंकि दोस्तों अगर छेड़खान करोगे, कहीं फंसी है नाभि और कोई एक्सरसाइज आप करोगे तो इधर से उधर नाभि फंस सकती है, आपको दिक्कत और बढ़ सकती है। इसीलिए आप स्वयं प्रयास न करें, किसी अच्छे अनुभवी डॉक्टर या वैद्य से सलाह लें और उसको दिखाएँ। और दोस्तों कभी भी ज़्यादा लंबे समय तक अंग्रेज़ी दवाइयों का सेवन न करें, इससे लीवर डैमेज होता है और साथ ही साथ आपको परेशानी ठीक होने के बजाय और भी होने लगेंगी। तो दोस्तों साथ साथ ही साथ आपको एक चीज़ और बताऊंगा मैं, आप आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनी दवाओं का प्रयोग करें, आप हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाओगे। दोस्तों आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो सभी साथ में बोलेंगे ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। भोलेनाथ सदैव आप लोगों पर कृपा बनाए रखें। जय प्रकृति माता।